साथियों ये एतिहासिक छाण बहुत भाग्य से हम सभी के जीवन में आया है हमें देश के लिए नवसंकल्प लेना है खुद को नई उर्जा से भरना है इसके लिए 22 जनवरी को आप सभी अपने घड़ों में मैं पूरे देश के 140 करोर देश वासियों को अयोध्या की इस पवित्र भूमी से प्रार्थना कर रहा हूँ अयोध्या की प्रभुराम की नगरी से प्रार्थना कर रहा हूँ मैं 140 करोर देश वासियों को हाथ जोड करके प्रार्थना कर रहा हूँ कि आप 22 जनवरी को जब अविध्धा में प्रभुराम विराजमान हो अपने घरों में भी स्री राम जोती जलाएं दिपावली मनाएं 22 जनवरी की शाम पूरे हिंदुस्तान में जगमग जगमग होनी चाहिए लेकिन साथ ही मेरे सभी देशवासियों से एक कर्वद्ध प्रात्रा और भी है हर किसी की इच्छा है कि 22 जनवरी को होने वाले आयोजन का साच्छी बनने के लिए वो स्वयम आयोध्या है लेकिन आप भी जानते हैं कि हर किसी का आना संबव नहीं है अयोध्या में सबका पहुंतना बहुत मुश्किल है और इसलिए सभी राम भक्तों को देश भर के राम भक्तों को उत्तर प्रदेश के विशेश करके राम भक्तों को मेरा हाथ जोड़ करके प्रणाम के साथ प्रार्थना है मेरा आग्रह है कि 22 जनवरी को एक बार वीधी फुर्वक करकम हो जाने के बाद 23 तारी के बाद अपनी सुभीता के अनुसार वो अयोध्या आएं अयोध्या आने का मन 22 तारी को न बनाएं प्रभु राम जी को तकलीव हो ऐसा हम भक्त कभी कर नहीं सकते हैं प्रभु राम जी पधार रहे तो हम भी कुछ दिन इंतजार करें साड़े 500 साल इंतजार किया है कुछ दिन और इंतजार कीजिए और इसलिए सुरक्षा की लिहाद से व्यवस्ता के लिहाद से मेरी आप सबसे बार बार प्रार्थना है कि कृपा करके क्योंकि आप प्रभु राम के दर्शन है उद्याका नव्य भव्य दिव्य मंदिर आने वाली सदियों तक दर्शन के लिए उपलब्द है आप जन्वरी में आए फरवरी में आए आए मार्च में आए एक साल के बाद आए दो साल के बाद आए मंदिर है और इसलिए बाहिश जन्वरी को यहां पहुंचने के लिए बिड़भार करने से आप बचिये ताकि यहां जो व्यवस्ता है मंदिर के जो व्यवस्तापक लोग हैं मंदिर का जो ट्रस्ट है हमें इतना पवित्र काम उन्होंने किया है इतनी महनत करके किया है पिछले तीन-चार साल से दिन रात काम किया है उनको हमारी तरफ से कोई तकलिफ नहीं होनी चाहिए और इसलिए मैं बार-बार आगर करता हूँ कि 22 को यहां पहुंचने का प्रयास हम न करे कुछी लोगों को निमंत्रन गया है वे लोग आएंगे और 23 के बाद सारे देश वास्यों के लिए आना बड़ा सरल हो जाएगा साथ्यों आज मेरा एक आगर मेरे अयोध्या के भाई बेहनों से आपको देश और दुनिया के अन जिनत अतिजियों के लिए तैयार होना है अब देश दुनिया के लोग लगातार हर रोच अयोध्या आते रहेंगे लाखों की तादाद में लोग आने बादे हैं अपनी अपनी सुविदा से आएंगे कोई एक साल में आएगा दो साल में आएगा दस साल में आएगा लेकिन लाखों लोग आएंगे और ये सिलसिला अब अनंत काल तक चलेगा अनंत काल तक चलेगा इसलिए अयोध्यावासियों को आपको भी एक संकल्प लेना है और ये संकल्प है अयोध्या नगर को बारत का सबसे स्वच्छ शहर बनाने का ये स्वच्छ अयोध्या ये अयोध्या वास्यों की जिम्मेदारी है और इसके लिए हमें मिलकर हर कदम उठाना है मैं आज देश के सभी तिर्त छेत्रों और मंदिरों से अपना आगरद हो रहूंगा देश भर के लोगा से मेरी प्रातना है बद्य राम मंदिर के दिनबार के निमित एक सब्ता पहले 14 जनवरी मकर संक्रांति के दिन से पूरे देश के छोटे मोटे सब तिर्त स्तलों पर स्वच्छता का एक बहुत बड़ा भ्यान चलाया जाना चाहिए झाहिए झाहिए